नमस्कार, आप देख रहे हैं gardening Aesthetics, मैं हूं Anita Dinesh. Gardening Aesthetics में आज बात करेंगे philodendron की winter care के बारे में। साथ ही मैं आपको इस वीडियो में अपना philodendron कलेक्शन भी दिखाऊंगी, तो चलिए मेरे साथ बने रहिए और ये देखिए कि कैसे मैं एक ऐसे क्लाइमेट एरिया में, नॉर्थ इंडिया में, जहाँ पर मौसम बदलता रहता है और अलग-अलग एक्सट्रीम्स पे पहुँचता है, फिर भी मैं philodendrons को कितने अच्छे से लुक आफ्टर कर रही हूँ।
ये जो हवा है ना, ये ही philodendron को सबसे ज़्यादा परेशान करती है, दुखी करती है। philodendron नेचुरली जहाँ पाए जाते हैं वो एरियाज़ बहुत ज़्यादा काम वहाँ का क्लाइमेट होता है, वहाँ पर हवा ना के बराबर होती है, इनको हवा के थपेड़ों की आदत नहीं होती है और फिर उस पर से अगर ठंडी हवा हो तो आप समझ लीजिए तौबा तौबा, फिर तो इनके लिए इससे बड़ा दुख कोई हो नहीं सकता है। philodendron को मैं कई सालों से लगा रही हूँ, मेरे पास बहुत सारी वैरायटीज़ हैं और philodendron की अगर आप प्लांट्स में इंटरेस्ट रखते होंगे, प्लांट कलेक्ट करते होंगे, वैरायटीज़ को लगाते होंगे तो आपको पता होगा philodendron की बहुत सारी ऐसी वैरायटीज़ हैं जो बहुत एक्सपेंसिव होती हैं। इनका एक बहुत छोटा सा प्लांट भी दो ढाई हज़ार से कम का नहीं मिलता है और फिर मिलता भी बहुत मुश्किल से है क्योंकि ये नर्सरीज़ की जगह कलेक्टर्स के पास आपको मिलेगा या फिर जो लोग रेयर प्लांट स्पीशीज़ में डील करते हैं उनके पास ही ये मिलेंगे। तो जब हम इतने महंगे philodendrons खरीदते हैं तो हम ये चाहते हैं कि वो हमारे यहाँ अच्छे से ग्रो हों, आगे खूब बढ़े, फले फूलें। अब philodendron को हमारे यहाँ गर्मियों से भी प्रॉब्लम नहीं होती है क्योंकि इतना तो हम सब जानते हैं कि उनको फिल्टर्ड सनलाइट की ज़रूरत है हमारे यहाँ गर्मियों में। तो हम उनको नॉर्मली चार से पाँच घंटे वाले धूप वाले एरिया में लगाते हैं जहाँ आफ्टरनून की हार्श सनलाइट ना मिले। पर जैसे जैसे विंटर्स आने लगती हैं वो जो एरिया होता है वो और भी कम सन रिसीव करने लगता है और सन की जो इंटेंसिटी होती है वो भी कम हो जाती है। और साथ ही साथ हमारे यहाँ बारिश के दिनों में philodendrons को बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उनको वैसा ही हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट हमेशा अपने नेचुरल एनवायरनमेंट में मिलता है। पर हमारे यहाँ हम लोग स्पेशली जो नॉर्थ इंडिया में रहते हैं, दिल्ली एनसीआर में रहते हैं, हमको ये पता है हमारे यहाँ तीनों मौसम जो है वो अपने अपने एक्सट्रीम पे जाते ही हैं। सर्दियों में खूब पंद्रह बीस दिन सर्दियाँ पड़ती हैं, गर्मियों में एक डेढ़ महीने जम के गर्मी पड़ती है और बारिश में एक आध महीने खूब जम के बारिश होती है। बारिश को तो ये बहुत ही इंजॉय करते हैं, ग्रो करते हैं। गर्मियों में भी अगर आप इनको धूप का बैलेंस बना के रखें और इनमें वाटरिंग प्रॉपर करते रहें तो इनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ये बहुत अच्छे से ग्रो होते हैं। तो तकलीफ़ कब होती है? तकलीफ़ होती है सर्दियों में, क्योंकि इनके ग्रोइंग में सर्दियों का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, तो इन्होंने उनको झेलना नहीं सीखा है और इतनी ज़्यादा सर्दी होने से ये प्लांट जो होता है वो डॉर्मेंट हो जाता है, अपने को एकदम संकुचित कर लेता है, सिकोड़ लेता है और घबरा सा जाता है। ऐसे में ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सर्दियों में हम इनकी खास देखभाल करें। अगर आप इनको अपने कलेक्शन में बनाए रखना चाहते हैं, आपका कलेक्शन रिच होता जाएगा। और फिर philodendron तो रॉयल प्लांट्स होते हैं, आप इनको इंडोर्स में कहीं पर भी रख दीजिए, एकदम से लिफ्ट हो जाता है इंडोर, ऐसा लगने लगता है कितना लैविश हो गया है, कितना एरिस्टोक्रेटिक हो गया है वो इंडोर। और जब ये अच्छे से बढ़ते रहते हैं तो इनको कोई केयर की ज़रूरत खास नहीं होती है, मिट्टी बढ़िया है, फर्टिलाइज़र टाइम टू टाइम पड़ जा रहा है, फिर क्या है, आप इनकी ग्रोथ देखिए और इनकी जो एलिगेंस होती है वो एकदम नेक्स्ट लेवल होती है। और इंस्टाग्राम ने तो इन प्लांट्स को इतना ज़्यादा पॉपुलर कर दिया है कि लोगों के बीच में इनका बहुत ज़्यादा क्रेज़ है। आज मैं आपको बताऊंगी कि मेरा अपना तरीका क्या है philodendrons को सर्दियों में बचाने का, क्योंकि यही एक टफ पीरियड होता है जो इनको तकलीफ़ पहुंचाता है, नुकसान पहुंचाता है। सबसे पहली बात तो आपको एकदम ये प्रतिज्ञा कर लेनी है कि इनको निगलेक्ट नहीं करना है। सर्दियों में ये सोच के कि ये डॉर्मेंट है तो इनको निगलेक्ट कर दो, नहीं, आप इनको एकदम आइसोलेटेड जगह पे ना रखिए। जैसे मुझे देखिए, मैं जब अपने philodendron को लगा रही हूँ तो इनके साथ मैंने तमाम ट्रॉपिकल प्लांट जैसे कोलियस, मॉन्स्टेरा, इसके साथ ही सिंगोनियम्स और तमाम एपिपर्मम की तमाम वेराइटीज़, मनी प्लांट्स, इस तरह के तमाम प्लांट्स एक संग लगा रखे हैं, ग्रुप में लगा रखे हैं। एक तो क्योंकि इन प्लांट्स की आदत होती है घने में, अंधेरे में, ग्रुप्स में अच्छे से ग्रो होने की, सबसे बड़ा कारण तो ये है। दूसरा, जैसे कि मैंने कोलियस के साथ लगाया है तो कोलियस ऐसा प्लांट है जो winter में हमारे यहाँ अच्छे से ग्रो होता है और उसको लगभग रेगुलर वाटरिंग की, लुक आफ्टर की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसे में मैं जब इनको वाटरिंग करूँगी तो मैं philodendrons को भी वाटरिंग करूँगी और कोलियस की वजह से मेरी नज़र अपने philodendron के ग्रोथ पर, उनमें किसी तरह का इन्फेस्टेशन तो नहीं हो रहा है, उनकी पत्तियां पीली तो नहीं हो रही हैं, इन तमाम चीज़ों पर भी मेरी नज़र बनी रहेगी। तो इसलिए प्लांट को आइसोलेटेड ना रखें, प्लांट को हमेशा ग्रुप में रखें। philodendrons ग्रुप में सबसे ज़्यादा हैप्पी रहते हैं और जब उनकी ट्रेल्स इधर उधर दूसरे प्लांट्स पे चढ़ती हैं तो वो बड़ा कंफर्टेबल फील करते हैं। यहाँ नॉर्थ इंडिया में कड़ाके की सर्दियाँ पड़ती हैं, स्पेशली 15 दिसंबर से लेकर के 15 जनवरी तक। उस दौरान philodendrons की ग्रोथ ना के बराबर होती है, यानी कि वो डॉर्मेंट हो जाते हैं और अगर आप उसमें फर्टिलाइज़र इस दौरान डालेंगे तो प्लांट स्ट्रेस में जा सकता है, जिसकी वजह से उसकी पत्तियां पीली होकर गिरने लग सकती हैं, उसकी रूट्स गल सकती हैं और इसके साथ ही साथ पत्तियां के जो टिप हैं वो ब्राउन हो सकते हैं, बर्न हो सकते हैं। इसलिए कभी भी आप अपने philodendrons में, और ना ही philodendrons बल्कि सिंगोनियम्स, मॉन्स्टेरा, जितने भी ट्रॉपिकल प्लांट्स हैं उनमें कभी भी विंटर्स में जब एक खासकर एक्सट्रीम winter पड़ रही हूँ तो किसी तरह का कोई भी फर्टिलाइज़र मत डालें। इस दौरान फर्टिलाइज़र डालना आपके प्लांट को मार सकता है। ये जो सर्द हवाओं के थपेड़े होते हैं, आप देखिए इस तरह से पत्तियों को फाड़ देते हैं, ख़राब कर देते हैं, उनको जला सकते हैं और उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं। अभी हाल ही में पिछले दो तीन दिनों से पहाड़ों पे स्नोफॉल होने की वजह से हमारे यहाँ ठंडी हवाएं चल रही हैं और देखिए आप कुछ एक पत्तियां किस तरह से टॉर्न यानी कि फट गई हैं और ख़राब हो गई हैं, जबकि मैंने इनको बहुत ही प्रॉपरली प्लेस करके रखा हुआ है। एक साइड में दीवार है जिससे हवा क्रॉस नहीं होती है, दूसरी साइड में बड़े-बड़े पेड़ हैं जो इनको शेड दिए रहते हैं और बैरियर का काम करते हैं। उसके बाद भी इनकी पत्तियाँ फट रही हैं, ख़राब हो गई। तो इसलिए ये ध्यान रखना है कि जो शीतलहर होती है वो इनको नुकसान पहुंचा सकती है, इनकी पत्तियों को डैमेज करती है। तो इसलिए इसको आप भी उसी तरह से प्लेस करके रखें कि एक तरफ दीवार की साइड में रखें या पेड़ों की छाँव में रखें, ताकि इनके ऊपर हवा का ज़्यादा असर ना हो। और इनको आपको फ्रॉस्ट से भी बचाना है। और पर अगर आपके यहाँ जगह ज़्यादा नहीं है, थोड़ी सी जगह है, वहीं पे आपने सारे प्लांट्स रख रखे हैं, आप नहीं समझ पा रहे हैं कि आप इनको कैसे बचाएंगे, क्योंकि घर के अंदर अगर आप इनको लाते हैं तो आप ज़्यादातर हीटर या वार्मर्स चलाते हैं, प्लांट्स को नुकसान पहुंचा सकते हैं। नुकसान क्या, ये प्लांट सर्वाइव ही नहीं कर सकता है, क्योंकि हीटर और जो आपके वार्मर्स होते हैं वो रूम को एकदम ड्राई कर देते हैं और ऐसे में बिना मॉइस्चर में, बिना ह्यूमिडिटी के philodendrons जो है वो सर्वाइव ही नहीं कर सकते हैं और धीरे-धीरे आपका प्लांट ख़राब हो जाता है। सारे लोग अपने घरों में ना ग्रीन नेट लगा के प्लांट बचा सकते हैं, ना फिर किसी भी तरह का जो है वो पॉली हाउस बना के बचा सकते हैं। तो मैंने एक बड़ा अच्छा सा देसी जुगाड़ खोज रखा है। इस तरह के आप ये जो क्रीपर्स वगैरह लगाने के लिए जो इस तरह के स्टैंड्स मिलते हैं, मैं इनको मंगा करके रख लेती हूँ और जो मेरे बड़े प्लांट्स हैं उनको कवर करने के लिए इनको यूज़ करती हूँ और इस तरह से उनको पॉलीथिन से ऊपर से कवर कर देती हूँ, नीचे से खुला रखती हूँ, सो that कि उनको एयर भी मिलती रहे, एयर ब्लॉक ना हो, पर ऊपर से जो पाले का यानी कि फ्रॉस्ट का असर है या जो ठंडी तेज़ हवाएं हैं वो इनको डायरेक्ट हिट ना करें और इनको नुकसान ना पहुंचाएं। तो अगर आपके पास भी थोड़े से प्लांट हैं तो आप ये तरीका अपना सकते हैं और ये मेरा आजमाया हुआ तरीका है। बस ये करना है कि पूरा प्लांट पैक मत करिएगा, नीचे रूट की तरफ खुला छोड़ दीजिएगा इस तरह से, और आपका प्लांट मेरी गारंटी है कि पूरे समय सुरक्षित रहेगा। पर अगर आप इनको बचाने के लिए अंदर ले आते हैं और वहाँ पे हीटर या वार्मर है तो आपका प्लांट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो बहुत सारे लोगों को ये समझ में आता है कि पानी नहीं डालना है सर्दियों में, इनको पानी की ज़रूरत कम होती है। पानी की ज़रूरत रेगुलर से बिल्कुल कम होती है क्योंकि गर्मियों में पानी बहुत जल्दी जल्दी इवेपोरेट हो जाता है और प्लांट कंज्यूम कर लेता है, पर सर्दियों में ऐसा नहीं होता है। मगर फिर भी पानी की ज़रूरत philodendrons को है। अगर आप इस प्लांट को सर्दियों से बचा के रखना चाहते हैं तो आपको ये इंश्योर करना होगा कि इसकी मिट्टी में नमी बनी रहे, क्योंकि अगर नमी बनी रहेगी तो इसके ऊपर फ्रॉस्ट का असर नहीं होगा और प्लांट ज़्यादा ठंडक में नहीं जाएगा।
और इसके साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप इनकी पत्तियों को रेगुलरली वॉश करते रहें, यानी कि पत्तियों के ऊपर धूल न जमने दें। philodendron का बड़ा बुरा हाल हो जाता है अगर इनकी पत्तियों धूल की लेयर जम जाए और उससे ये प्लांट जो है वो बड़ा अनहेल्दी हो जाता है, पत्तियां पीली हो जाती हैं और गिरने लगती हैं। इसलिए ये ध्यान रखना है कि जब दोपहर के समय धूप खूब खिली खिली सी हो, उस दिन आप इनमें थॉरोली वाटरिंग कर दें। भले ही फिर आपको दो तीन चार दिन तक इनमें पानी ना डालना पड़े, पर ये ध्यान हमेशा रखना होगा, मिट्टी कभी भी बहुत ड्राई मत रखिएगा, क्योंकि अगर बहुत ड्राई रहेगी तो ये प्लांट फ्रॉस्ट से ख़राब हो सकता है और बर्न हो सकता है। इसलिए नमी बनाए रखिए। जब ग्यारह बारह बजे के करीब खूब बढ़िया धूप हो जाती है तो आप बाहर जाइए, आप भी धूप सेकिए, प्लांट को भी नहलाइए और फिर देखिए आप कि आपके philodendron कितने खुश सर्दियों में भी दिखाई देंगे। क्योंकि जो लोग ऐसा नहीं करते हैं, मैंने देखा है कि उनके प्लांट बहुत ज़्यादा डल हो जाते हैं और वो ये सोचते हैं कि पानी नहीं डालना है, पानी डालने से प्लांट ख़राब हो जाएगा सर्दी में, या नहीं, बिल्कुल नहीं। इन, इस प्लांट को पानी की ज़रूरत तो है ही है। पानी के बिना ये प्लांट हैप्पी नहीं रह सकता है। इसको काफ़ी ह्यूमिड एनवायरनमेंट की ज़रूरत होती है। और मैं तो एक तरकीब और करती हूँ कि मैं हमेशा यहाँ पे कुछ वाटर प्लांट्स लगा के ज़रूर रखती हूँ, सो दैट कि हवा में जो है वो थोड़ा बहुत किसी तरह से मॉइस्चर बना रहे, क्योंकि हमारे यहाँ सर्दियों में जो हवाएं होती हैं वो काफ़ी खुश्क होती हैं, शुष्क होती हैं और बहुत ही ज़्यादा ड्राई होती हैं, लीव्स के ऊपर का मॉइस्चर लेके उड़ जाती हैं। ऐसे में philodendrons को ये रास नहीं आता है। तो इसलिए अगर आप दो तीन वाटर प्लांट्स लगा के इनके आसपास रख देंगे या पानी से भरे हुए कंटेनर्स भी रख देंगे तो भी ये प्लांट का जो माहौल है आसपास का वो ह्यूमिड हो जाएगा और ये प्लांट हैप्पी बना रहेगा। अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो मुझे उम्मीद है कि आपके प्लांट्स हेल्दी बने रहेंगे। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, क्योंकि जो मैं वीडियो अपलोड करूंगी वो आप तक पहुंचेंगे। और बहुत सारे लोगों ने मुझसे गुजारिश की थी कि मैं अपने philodendron की जो कलेक्शन है उसको वैरायटीज़ को नाम के साथ बताऊं और जिससे कि उनको उनको आइडेंटिफाई करने में मदद मिले। तो आगे आने वाले किसी एपिसोड में मैं ये ज़रूर बताऊंगी। और इसके साथ ही लिंक को अपने फ्रेंड्स के संग शेयर भी करना, और वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक ज़रूर किया करें। लाइक करने से हमारे वीडियो स्प्रेड होते हैं, उनकी रीच बढ़ती है और हमारी मेहनत सफल होती है। Thank you very much.